हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? आप सबका फिर से स्वागत है मेरे YouTube channel perfect trading chart में। तो आइए आज की वीडियो जल्दी से शुरू करते हैं। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं Jaiprakash power, Max Healthcare और वरुण बेवरेज के ऊपर। और जैसे कि आप सबको पता है Hyundai का आईपीओ आने वाला था, तो फाइनली उसकी डेट जो है वो अनाउंस हो गई है। तो मैं आपको सब इन्फॉर्मेशन फटाफट से दे देता हूँ। अगर आपने मेरी प्रीवियस वीडियो देखी होगी जो मैंने कल बनाई थी, उसमें आपने देखा होगा मैंने Jaiprakash power, Max Healthcare और वरुण बेवरेज के बारे में पहले ही दिया था कि ये स्टॉक्स ऐसे हैं जो आप बाय कर सकते हो। और आज अगर आप देखते तो आज ये काफ़ी अच्छा ये स्टॉक्स गए थे। ओके, तो हम फटाफट से इनके चार्ट देख लेते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं जयप्रकाश पावर की। तो जयप्रकाश पावर का अगर आज हम देखें तो आज ये ओपन हुआ था 17.65 पे और लो गया था 17.16। बट उसके बाद गाइस जो रॉकेट बना है आज शेयर, ये इसने हाई लगाया 20.35 रुपीज़ का। ये ये देखो, तो जिस किसी ने भी मेरी वीडियो देखी होगी कल की और वो उन्होंने अगर आज बाय किया होगा मॉर्निंग में, तो आज उन्हें अच्छा रिटर्न दिख रहा होगा सेम डे में। और अगर हम इसका आज ओवरऑल देखें तो ये ओवरऑल ये शेयर 12.25% अराउंड गया है ऊपर। ओके, डाउन से अब तक का देखेंगे तो अभी तक ये शेयर ने इतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, बट ये काफ़ी नीचे आया भी था, 18.45, 18 अराउंड चल रहा था। तो ये एक अच्छा बाइंग का मौका है स्टॉक को अभी भी लेने के लिए 20 के अंदर में, 20 की रेंज में। अब हम बात करते हैं दूसरे स्टॉक के बारे में, वो है हमारा Max Healthcare. अगर Max Healthcare की बात करें तो गाइस ये भी मैंने कल आपको बताया था कि काफ़ी अच्छी रेंज में मिल रहा है। इवन अभी भी एक रेंज में है अच्छी बाइंग के, बट 900 की रेंज काफ़ी अच्छी थी इसकी बाइंग की। ओके, तो जैसे कल भी ये था, इसका प्रीवियस क्लोज था नौ सौ सोलह रुपये का और आज इसने लो भी 913 का लगाया है। तो 920, 915 के आसपास अच्छी रेंज थी इसको बाय करने के लिए। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हो तो आप अभी भी इसको बाय कर सकते हो। हालांकि ये काफ़ी ऊपर गया था, उसके बाद ये गाइस नीचे आया है। इस स्टॉक ने अभी अपना 52 वीक हाई लगाया था 1118 का, ग्यारह सौ अठारह रुपये का, उसके बाद ये इतना नीचे आया है। तो जिस किसी के पास ऑलरेडी ये स्टॉक में है वो मुझे कमेंट में ज़रूर बता सकते हैं।
तो गाइज़ अब हम बात करते हैं वरुण बेवरेज की। तो वरुण बेवरेज का भी मैंने कल मेरी वीडियो में कवर किया था कि एक अच्छा शेयर है, इसने बीच में अभी रिसेंटली स्प्लिट दिया था, तो एक अच्छी रेंज में है बाय करने के लिए, इवन अभी भी है, but for long term. Okay, but ये जब आज गिरा था गाइस तो इसने 536 का लो लगाया था। ओके, तो 536 में एक अच्छी रेंज में था, 550 तक की रेंज में भी था ये अच्छा बाय करने के लिए, बट अभी थोड़ा ऊपर आया। बट शॉर्ट टर्म के लिए जो जाएंगे उनको मैं एडवाइस नहीं दूंगा बाय करने के लिए। हाँ, आप कर सकते हो अगर सिक्स मंथ्स तक वेट कर सकते हो, सिक्स मंथ्स में रिटर्न दे देगा आपको कुछ, but for long term yes you can buy. Okay, अगर हम देखेंगे अभी ये रिसेंटली सिक्स हंड्रेड की रेंज में था, सिक्स फिफ्टी की रेंज में था, अभी नीचे आया था ये फाइव फोर्टी टू की रेंज में आके गए, जो कि फाइव थर्टी सिक्स का लो तो उसने आज ही लगाया उसमें। तो गाइज़ अब हम बात कर लेते हैं hyundai motors ipo के बारे में। कि तो जो डिटेल्स हम अभी तक हमें मिली है वो है ipo की जो ओपन डेट होने वाली है वो फिफ्टीन अक्टूबर, क्लोज डेट जो होने वाला है वो सेवनटीन, बेसिस ऑफ अलॉटमेंट जो है इनिशियली मालूम पड़ जाएगा एटीन को मिडनाइट में भी, और अगर एटीन को नहीं मालूम पड़ा तो आपको नाइनटीन को मॉर्निंग में तो मालूम पड़ ही जाएगा गाइस। ओके, तो जिस किसी को भी ipo नहीं लगेगा उसका जो ट्वेंटी फर्स्ट से रिफंड आना स्टार्ट हो जाएगा, और जिन्हें ये ipo मिल जाएगा गाइस उन्हें ट्वेंटी फर्स्ट को उनके डीमेट अकाउंट में क्रेडिट भी हो जाएगा। तो जिस किसी को भी ipo लगेगा वो मेरे वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हैं मुझे। जो इसकी लिस्टिंग होने वाली है वो है ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर, तो ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर को ये ipo है जो है वो सबके लिए ओपन हो जाएगा। तो जिस किसी को भी ipo नहीं लगेगा वो अगर उसे स्टॉक बाय करना है तो ट्वेंटी सेकेंड को बाय कर सकता है। ओके गाइस, तो अभी तक मेरी वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिए जो भी शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड हो। तो अब हम बात कर लेते हैं इसका प्राइस बैंड क्या रहने वाला है और इसकी gmp क्या रहने वाली है। तो गाइज़ अभी तक से जो इन्फॉर्मेशन आई है उसके अकॉर्डिंग इसकी जो, इसका जो प्राइस बैंड रहने वाला है वो उन्नीस सौ रुपये रहेगा और उन्नीस सौ साठ के रेंज में रहेगा। ओके, और गाइज gmp अभी तक इसकी नहीं आई है, gmp yet to announce है। कि तो जैसी इसकी gmp आती है मैं कोशिश करूँगा लॉन्ग वीडियो में कवर करने का, बट अगर लॉन्ग वीडियो में मैं कवर नहीं कर पाया तो मैं मेक श्योर कि मैं एक शॉर्ट वीडियो में ये कवर कर सकूँ कि इसकी gmp क्या होगी। ओके गाइस, तो वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो पता है ना क्या करना है, सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस अब। ओके, तो bye bye guys.
Thank you for watching. Like, comment, and subscribe.